कर्ज में फंसी टेलीकॉम कंपनी वोडाफोन आइडिया में सरकार तब तक हिस्सेदारी लेने के लिए डील नहीं कर सकती जब तक कंपनी के प्रमोटर की तरफ से कंपनी में ज़रूरत लायक पूंजी नहीं डाली जाएगी, पैसा नहीं लगाया जाएगा। इकोनॉमिक्स टाइम्स में सरकारी अधिकारियों के हवाले से रिपोर्ट दी गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि कंपनी के प्रमोटर यानी वोडाफोन और आदित्य बिरला ग्रुप ने कामकाज चलाने के लिए दो से तीन हजार करोड़ रुपए रुपए देने की मंजूरी दी है, जो काफ़ी कम है। सर, क्या होगा वोडाफोन आइडिया का?
कारपोरेट दृष्टि से, टेलीकॉम की दृष्टि से आज की सबसे बड़ी खबरों में ये सबसे महत्वपूर्ण खबर है हमारे लिए, भारत के टेलीकॉम बाजार की दृष्टि से। वोडाफोन आइडिया गहरी मुश्किल में फंसती दिखाई दे रही है। वोडाफोन आइडिया को जो पुराने स्पेक्ट्रम का पैसा सरकार को चुकाना था और उसके ब्याज पर सरकार ने उसका ब्याज का भुगतान रोते, रोकते हुए इस कंपनी में हिस्सेदारी लेने का प्रस्ताव किया था, ये समझौता हुआ था, वो समझौता मुश्किल में फंस गया है। वोडाफोन आइडिया के प्रोमोटर्स दो से तीन हजार करोड़ रुपए की से ज़्यादा ही निवेश करने को तैयार नहीं है, जबकि कंपनी को कम से कम चालीस चालीस से पैंतालीस हजार करोड़ रुपए की ज़रूरत है इस समय मौजूदा परिस्थितियों में संचालन चलाने के लिए, अपने, अपने ड्यूज़ पे करने के लिए और बैंकों का कर्ज चुकाने के लिए, जो कर्ज की देनदारी इसमें बनी हुई है। अब इस परिस्थिति में सरकार ने जब ये देख लिया है कि वोडाफोन आइडिया के प्रमोटर्स उतनी पूंजी लगाने को तैयार नहीं है, तो सरकार भी अपना पैर पीछे खींच रही है और ये पैर पीछे खींचने के कारण वोडाफोन आइडिया गहरी मुश्किल में दिखाई दे रही है, क्योंकि कंपनी वैसे ही बाजार में काफ़ी पिछड़ी हुई है, 5G को लेकर भी और बाकी दूरसंचार सेवाओं को लेकर भी।